सात दशमलव पाँच यानी कि साढ़े सात दिन में केसेस दोगुने हो रहे हैं, जो पॉजिटिव साइन है। और सरकार लगातार ये कह रही है कि आप जिस तरह से सहयोग कर रहे हैं इसी सहयोग के आगे बढ़ाते रहिए ताकि कोरोना वायरस के जो केसेस हैं वो इसी तरह से लगातार कम होते जाएं। Rajasthan के Dholpur की खबर है, जहां Lockdown में ढील मिलते ही लोग भारी तादाद में घरों से निकल आए हैं और गैस एजेंसी पर लोगों की भीड़ दिखाई दी, जहां लोगों ने जरूरी दूरी का भी ध्यान नहीं रखा। जरूरी कामों के लिए दी गई छूट का लोगों ने गलत फायदा उठाया। कोरोना के खतरे को भी लोग पूरी तरह नजरअंदाज करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इधर महाराष्ट्र सरकार ने राज्य में फंसे हुए मजदूरों को रोजगार देने की गरज से मुंबई में निर्माण कार्य को अनुमति दी है। Lockdown के बीच अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने केवल ग्रीन जोन और ऑरेंज जोन में उद्योगों और व्यवसायों को नियमावली के साथ काम करने की अनुमति दी है, जबकि मुंबई, ठाणे, नवी मुंबई जैसे रेड जोन में केवल टोल नाके की वसूली और कंस्ट्रक्शन की अनुमति दी गई है ताकि फंसे मजदूरों को रोजगार दिया जा सके और उनके खाने पीने का इंतजाम हो सके। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर, महाराष्ट्र सरकार ने निर्माण कार्य को अनुमति दी है, लेकिन वो कौन-कौन से हिस्से हैं जहां पर ये कार्य हो सकता है, वह मुंबई, पुणे को छोड़कर, नवी मुंबई को छोड़कर बाकी इलाकों में आप निर्माण कार्य कर सकते हैं।
महाराष्ट्र सरकार ने कुछ नियमावली के साथ ऑरेंज जोन और ग्रीन जोन में व्यवसाय करने की, व्यापार करने की, इंडस्ट्रीज को चलाने की और कृषि संबंधित कार्यों के लिए अनुमति दी है, लेकिन मुंबई अभी भी रेड जोन में है। मुंबई में इस तरह की कोई भी अनुमति नहीं दी गई है सिवाय बांधकाम के, यानी दुरुस्ती का काम हो, कंस्ट्रक्शन का काम हो, उसके लिए जो है अनुमति दी गई है। और ऐसे में जो यहाँ पर फंसे हुए मजदूर हैं उन्हें हायर करने की बात कही गई है, जिसके तहत अगर आप देखें तो ये अंधेरी के पास की सड़क है जिसपे निर्माणाधीन कार्य चालू है, डामर डालने का काम चालू है, पक्की सड़क तैयार करने का चाल, काम चालू है। आपसे जानना चाहूंगा कितने मजदूर आज जो है आए हुए हैं और क्या उन्हें जो है हैंड ग्लव्स, साथ ही साथ जो है सैनिटाइजर, ये सब चीजें दी गई हैं?
हाँ, ये सब जो दी गई है। आज पैंतीस मजदूर आए हैं,
पैंतीस मजदूरों को
कल से चालू हुआ है, पैंतीस मजदूर आए हैं।
हाँ।
और मास्क भी सब दिया है, हैंड सैनिटाइजर ये सब दिया है।
और साथ में एक बात कही गई थी प्रशासन की तरफ से कि हर एक मजदूर ताकि वो अपने घर से आ सके जा सके, इसके लिए आईडी कार्ड इश्यू किया जाएगा। क्या इस तरह का कोई आईडी कार्ड इश्यू किया गया है?
हाँ, सबको दिया आईडी कार्ड, मैं वाडी सबको आईडी कार्ड दिया है।
किस तरह का आईडी कार्ड है जैसा दिखाएं? ये देखें तो ये महाराष्ट्र सरकार की तरफ से, एमएमआरडीए की तरफ से इशू किया गया हुआ आईडी कार्ड है, यानी जो मजदूर यहाँ पर साइट पर काम करने आएगा वो मजदूर अपने साथ इस कार्ड को कैरी करेगा।
तो रेड जोन जो वाले एरिया है वहां पर सिर्फ कंस्ट्रक्शन और टोल नाके का काम हो सकेगा, बाकी किसी भी काम की अनुमति नहीं है। इधर Lockdown की वजह से अगरतला में फंसे राजस्थान के एक मजदूर ने अपने बेटे के नाम को ही Lockdown रख दिया। राजस्थान का राजस्थान का रहने वाला ये आदमी अपनी पत्नी के साथ रोजगार के सिलसिले में अगरतला में रहता है। ये लोग Lockdown शुरू होने के बाद से ही वापस राजस्थान जाना चाहते थे, लेकिन प्रशासन ने इनके रहने खाने का यही इंतजाम कर दिया। इतना ही नहीं, जिला प्रशासन ने Lockdown की वजह से अगरतला में रुकने को मजबूर इन लोगों के मेडिकल चेकअप का भी पूरा बंदोबस्त किया। और जब बेटे का जन्म हुआ तो इस आदमी ने Lockdown के दिनों को याद रखने के लिए बेटे का नाम ही Lockdown रख दिया।
Lockdown के बीच में पैदा हो गया सर, इसलिए इसका नाम इसलिए रख दिया कि नाम हमेशा के लिए याद दिलाता रहेगा वो कि भाई हम कहीं इसी इसी Lockdown की वजह से कहीं फंसे हुए।
इधर मथुरा में कोरोना से मुक्ति दिलाने के लिए रुद्राभिषेक किया गया। धर्माचार्य ने सोमवार को सोम प्रदोष के अवसर पर रुद्राभिषेक किया। 21 देशों से 1331 लोगों को रुद्राभिषेक कराया गया। सोशल मीडिया के जरिए ऑनलाइन रुद्राभिषेक कराया गया।
अपवादमानः प्रपञ्चसेनाः प्रमिणोजुधाजयन्स्माकमेज पिता।
Lockdown के बावजूद पटना के दानापुर में लोग Social Distancing को मानने को बिल्कुल तैयार नहीं है। दानापुर के बाजार को देखकर ये नहीं कहा जा सकता कि किसी को भी कोरोना से बचाव की चिंता है। लोग Social Distancing को भूलकर आराम से एक दूसरे के पास खड़े दिखाई दे रहे हैं और मास्क पहने तो शायद ही कोई दिखाई देता हो। हैरत की बात यह है कि पुलिस और प्रशासन भी इस मामले में पूरी तरह से लापरवाही बरतता नजर आ रहा है। और इधर राजस्थान के सिरोही जिले से अच्छी खबर है, कोरोना से प्रभावित रहा सिरोही जिला अब ग्रीन जोन में आ गया है। ग्रीन जोन वो इलाका होता है जहां पर कोरोना का एक भी मरीज नहीं होता है। ग्रीन जोन घोषित होने के साथ ही आज से सिरोही में Lockdown से शर्तों के साथ कुछ को छूट भी मिलेगी। हालांकि Social Distancing और धारा 144 पहले की तरह अभी लागू रहेगी। राजस्थान के झालावाड़ से खबर है, जहां पुलिस ने देसी शराब बनाने के मामले में दो लोगों को गिरफ्तार किया है। लोगों के पास से पुलिस ने देसी शराब बनाने का कच्चा सामान भी बरामद किया है। Lockdown की वजह से देसी शराब की मांग बढ़ी है। जिले में पुलिस की कार्रवाई में अब तक 10,000 लीटर कच्ची शराब पकड़ी गई है।